हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं paneer chilli, बट इसको हम बनाएँगे एक बहुत ही सिंपल तरीके से एंड ये एक हेल्दी वर्जन है क्योंकि इसमें हम paneer को ना fry करेंगे, no cornflour, no maida, very simple recipe. So let's start. Paneer chilli बनाने के लिए सबसे पहले हम एक लोहे की कढ़ाई लेंगे। आप वॉक भी यूज़ कर सकते हैं। chinese रेसिपी के लिए बेसिकली वॉक यूज़ होता है जो लोहे का ही होता है, और chinese हमेशा हाई फ्लेम पे बनती है, तो इसको हम हाई फ्लेम पे कुक करेंगे। कढ़ाई में सबसे पहले हम दो से तीन टेबलस्पून oil लेंगे। नॉर्मल oil है जो हम घर में यूज़ करते हैं, एंड इसको ऐसे हम चारों तरफ स्प्रेड कर देंगे ताकि paneer या कोई और वेजिटेबल्स ना चिपके। हमारा तेल जब बिल्कुल गर्म हो जाए उसमें हम डालेंगे चार हरी मिर्च जिसको हम बीच से स्लिट करेंगे, और सात से आठ garlic के cloves, लहसुन की कली। इसको हम 10 से 15 सेकंड ही चलाएँगे, बहुत ज़्यादा हमें इसमें कोई भी वेजिटेबल्स को fry नहीं करना है। 10-15 सेकंड के बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। ये एक प्याज है, वन बिग onion, जिसको मैंने ऐसे शेल्स में काटा है। इसको भी हम 10 से 15 सेकंड ही सेकेंगे, अदरवाइज हमारे वेजिटेबल्स बहुत सॉगी हो जाएँगे, जो कि हमें नहीं करना है। हमें paneer chilli में अपने वेजिटेबल्स एकदम क्रिस्प रखने हैं। 10-12 सेकंड के बाद हम इसमें एक शिमला मिर्च और एक टमाटर डालेंगे। टमाटर को हम deseed करके डालेंगे, अदरवाइज हमारी paneer chilli एकदम सॉगी हो जाएगी। 10 सेकेंड फिर सेकने के बाद हम इसमें salt डालेंगे। यहाँ पे मैं आधा चम्मच नमक यूज़ कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग salt डाल सकते हैं। इस अब हम इसमें सॉसेस डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक tbsp soya sauce, उसके साथ हम डालेंगे इसमें एक टेबलस्पून schezwan sauce या शेजवान chutney, एक tablespoon red chilli sauce और दो tablespoon tomato sauce. We will now mix it properly. इसको अच्छे से मिक्स करके स्टर fry करके हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ती। दो से तीन टेबलस्पून धनिया पत्ती डाल के हम इसको मिक्स करेंगे और इसमें हम डालेंगे आधा टीस्पून black pepper, काली मिर्च। आप वाइट पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे 200 ग्राम paneer, जिनको मैंने क्यूब्स में काटा है। इस paneer को ना मैंने fry किया है, ना इसमें कॉर्नफ्लावर लगाया है। ये हमारा नॉर्मल paneer है। तो बताइए, हुई ना ये एक हेल्दी रेसिपी? एक लास्ट मिक्स देंगे एंड हमारा paneer chilli रेडी है। I hope आप सबको ये रेसिपी पसंद आई है। Do try and अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें।